हेलो गाइज आज मैं आपको टू मीटर कपड़े में पेंट प्लाजो की न्यू डिजाइन कटिंग एंड इस्टिचिंग दिखाऊंगी बहुत आसान तरीके से कपड़े को मैंने डबल फोर फोल्ड में कर लिया है जिस साइड मैं बैटिए हूँ उस साइड फोल्ड़ेड साइड है ये कपड़े की जो लेंध है 49 इंच और 22 इंच पर मैं ये निसान लगा रही हूँ लास्टिक के लिए ये मेरा कपड़ा फोर फोल्ड है और जिदर साइड मैं बैटिए हूँ उदर फोल्ड़ेड और इधर ओपें साइड है ये आसन का निसान मैं 15 इंच पर लगा रही हूँ उपर मैंने 2 इंच लास्टिक के लिए छोड़ा है तो ये होगे 17 इंच ये मारी मोड़ी होगी मीडियम साइड 10 इंच अब यहां से इन निसानों को आपस में मिला देंगे फटा फट तरीके से इस तरह से आपको इन दोने निसानों को आपस में मिला लेना है अब मैं इस folded side की cutting कर रही हूं उपर की side जहां पर हमारा नेफा फोल्ड होगा यह मैं आसन कट कर रही हूं जो मैंने 17 इंच का लिया था अब यहां से मैं अपनी मोडी तक कट कर लूँगी बहुत आसान तरीके से गाइस मैं आपको इस वीडियो में इसकी cutting और stitching बताने वाली हूं तो आप वीडियो को skip ना करें अब वीडियो को like करके चैनल को subscribe करना न भूलें आपको इस चैनल पर एक नया idea को सीखने को मिलेगा और बहुत आसान तरीके से यह मैंने आसन को कट कर लिया है यह साड़े चार चार इंच जो मैं कट कर रही हूं कपड़े को इसको नीचे डिजाइन बनाऊंगी इस तरह से मैं अपने कपड़े को यहां पर डिजाइन बना के लगाऊंगी जो मैं आपको भी स्टिच करके दिखाऊंगी तो यहां पर हमारा आसन लगेगा इस तरह से कपड़े को मैंने उल्टा रखा है जैसा कि आपको इस वीडियो में दिख रहा है यहां से हमारा आसन अटैच होगा यह सिद्धी साइड है नीचे की यहां से यहां तक मैं इसको इसको इस्टिच कर लूँगी इस पर हमें दो सिलाई लगानी होती है आप भी हमेसे दो ही सिलाई लगाएं आसन पर अब दूसरी साइड मैं आसन को जोइन करूंगी यहां पर भी मैं दो सिलाई लगा रही हूं यह जो मैं डिजाइन बनाओ कि उसको इस तरह से पहले फोल्ड कर लेना एक साइड यह सिलाई आपको काफी फिनिसिंग के साथ लगानी होगी जैसा कि आपको इस वीडियो में दिख रहा है बिल्कुल इसी तरह आप भी लगाएं यह हमारी पैंट प्लाजो की मोड़ी है यहां पर मैं इसको इस तरह से रखूंगी अब मैं इसमें चोटी-चोटी प्लेटे डालूंगी जो हमारे पैंट प्लाजो के काफी अच्छा लुक आएगा अगर आपको भी स्लाइस सीखने में इंट्रेस है तो आप वीडियो को प पूरा देखिए उम्मीद करती हूं कि आपको यह वीडियो देखने के बाद दूसरी वीडियो देखने की ज़रूत नहीं पड़ेगी आप बहुत आसान तरीके से इस पैंट प्लाजो की कटिंग अनि स्टीचिंग कर लेंगे इस वीडियो की कॉर्डिंग अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं इस तरह से यह मैंने चुल लगा लिया अब मैं इसके उपर एक लेस अटेच्च करूंगी आपके पाद जो लेस हो आप वो लगा सकते हैं इस लेस को मैंने उल्टा रखा इसके उपर सिलाई लगा रही हूँ लेस को मैंने उल्टा क्यों रखा आप ही मैं आपको इसको दिखाऊंगी इस्टिच करने के बाद तो यह इस तरह से हमारी लाइस काफी फिनीसिंग के साथ आएगी यह इस लाइए अब में जब महीन बखिया करके लगाएं चोटी बखिया इस तरह से यहां पर हमारी यह सिलाई लेस वाली कम्प्लीट हो रही है अब मैं इसको कट कर लूँगी आप लोग देख सकते हैं इस वीडियो में कितनी फिनीसिंग के साथ हमारी यह लेस लग चुकी है अब मैं दूसरा वाला भी पार्ट इसी तरह बिलकुल तयार की हूँ जिस तरह से मैं इसमें पिलेटें और लेस लगाई है अब मैं इन दोनों को आपस में इस तरह से रख करके जो मेरा उपर कपड़ा दिख रहा है यह उल्टा था अब मैं दोनों कपड़ों को इस तरह से अटैच कर रही हूं आसन के साथ यह हमारी आसन है यहां से आपको इस तरह से उठया कर ना है यहां से आपको सुई को अंदर की साथ रखते हैं यह फिर सुई को गुमा कर यह सिलाए लगानी है तो मैं आपको इस वीडियो में फटाफाद तरीके से सील कर भी दिखा रही हूं आप लोगों से एक चोटी रिक्वेस्ट कर रहे हूं कि आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब करना न भूले ये दूसरी साइड वाला आसन भी मैं जॉइंट कर रहे हूं इसमें मैंने उपर की साइड थोड़ा कपड़ा ज्यादा लिया क्योंकि यहां से हमारा नेफा फोल्ड होगा इसलिए अब मैं इसको उपन करके इस तरह से रख रही हूँ यहां से हाफ इंच कपड़ा अंदर की साथ करते हुए हमें ये सिलाई लगानी है हलके हाथ से आपको ये सिलाई कपड़े को करते हुए सिलाई लगाना है अब यहां से इस तरह से हम फोल्ड करेंगे इसमें आप लाश्टिक या नाड़ा कुछ भी डाल सकते हैं वो आपकी अपनी इच्छा है इस तरह से आप कपड़े को सही करते हुए ये नेफा फोल्ड करें बिल्कुल इसी तरह से आपको पूरी सिलाई लगा लेनी है ये हमारी पूरी सिलाई लग चुकी है अब मैं इसके फिटिंग दूँगी फिटिंग आपको देते समय एक बात का काफी खयाल रखना है कि आपका दो उपर और लाकपड़ा और नीचे वाला दोनों बिल्कुल बराबर रहे और आपका आसन भी अगर आपका ये बराबर नहीं रहेगा तो आपकी मोड़ी एक छोटी और बड़ी हो सकती है जैसा कि आपको इस वीडियो में दिख रहा है इसका आसन बिल्कुल बराबर आ रहा था तो इसकी मोड़ी भी बराबर आएगी अगर आप इसका आसन उचा नीचा होगा तो आपको इसकी मोड़ी भी खराब हो जाएगी इस तरह से हमारी पैंट प्लाजो की न्यू डिजाइन कटिंग इस्टिचिंग रेडी हो चुकी है अब मैं आपको इसको सीधा करके दिखाओंगे यह मैं छुटा छुटे कट लगा रही हूँ प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब करना न भूलें थैंक्स फॉर वाचिंग